नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Educationkey86 में। आज हम बात करेंगे एक नई वैकेंसी की। जी हाँ, northern coalfields limited. और कल मैंने एक नोटिफिकेशन दिया था जो मार्च की वैकेंसी थी एनसीएल में ही, और वो वैकेंसी को स्थगित किया गया था कोविड नाइन्टीन के चलते। उस वैकेंसी का सारा जो, अ, प्रोसेस था सिलेक्शन का, वो अब 23 जुलाई तक कर दिया गया है। 23 जुलाई तक आप उसके फॉर्म भर सकते हैं जाके। लेकिन यहाँ पे एक नई वैकेंसी और निकाल दी गई है। जी हाँ, एनसीएल के तहत ही। कितने वैकेंसी है, कौन-कौन से छात्र एलिजिबल होंगे और क्या ELIGIBILITY क्राइटेरिया होगा, ये सारा जानकारी आपको संपूर्ण विश्लेषण देंगे इस वीडियो में। वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। जो भी छात्र हमारे साथ नए जुड़ना चाहते हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल के आइकन को दबा लीजिएगा जरूर से, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से आपको जा सके। दोस्तों, सुबह मैंने एक और वीडियो दिया था जो कि झारखंड लोक सेवा आयोग की तरफ से निकाली गई है वैकेंसी, और यहाँ पे कुल 77 पदों की वैकेंसी है। इसका नोटिफिकेशन यूट्यूब नहीं भेजा है, तो आप लोग टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करें। देखिए टेलीग्राम पे क्या होगा कि लिंक शेयर कर दूंगा तो आप लोगों को ये सारे नोटिफिकेशन मिल जाएगा। इसका पीडीएफ भी मैंने वहाँ शेयर किया है, तो आप जाके वहाँ से डायरेक्टली देख भी सकते हैं, सारा डिटेल चेक कर सकते हैं खुद से। तो टेलीग्राम ज्वाइन करें Educationkey86 का जरूर से। और यहाँ पे दोस्तों एक बात कहना चाहेंगे कि नॉर्दर्न कोल फील्ड की तरफ से जो वैकेंसी के बारे में मैंने आपको कल बताया था शाम को, ये वो वीडियो है, इसको देख लीजिएगा। अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो आवेदन यहाँ भी कर लीजिएगा। लेकिन यहाँ पे तो आपके लिए एक नई वैकेंसी आ गई है, जी हाँ, जिसका इंतजार आप सभी कर भी रहे थे। चलिए मैं इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर रखा हूँ, ये आपको मैं दिखला देता हूँ कि कौन की सी वैकेंसी है और कितनी वैकेंसी है। तो एनसीएल के तहत ये दूसरी वैकेंसी है आफ्टर मार्च। यहाँ पे 10 जुलाई को देखिए पोस्ट, यहाँ पोस्ट किया गया है, और ये एम्प्लॉयमेंट नोटिफिकेशन भी यहाँ पे आपको दिया गया है नया। एम्प्लॉयमेंट नोटिफिकेशन में कहा गया है दोस्तों कि एनसीएल इनवाइट कर रहा है आपको ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए Indian national possessing the minimum qualification required for the regular appointment to the post of mention table 1 table A regular deployment across the mines establishment NCL Singrauli district Madhya Pradesh और the Sonbhadra district district and the Uttar Pradesh. दोस्तों यहाँ पे दो राज्यों में, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के राज्यों में इसकी वैकेंसी है। सिंगरौली में है इसका प्लांट और एक दोस्तों सोनभद्र जो कि उत्तर प्रदेश में आता है। तो यहाँ पे इन दोनों ही प्लांट पे आपको यहाँ नोटिफिकेशन जारी किया गया है, इसकी वैकेंसी निकाली गई है। अब देखिए कौन-कौन सी वैकेंसी है, उसका क्या क्वालिफिकेशन है, मैं आपको पहले बता देता हूँ ताकि वीडियो को आप अंत तक ना देखें अगर नहीं एलिजिबल हैं तो। अगर आप मैट्रिक पास हैं तो ग्रेड सी के पोस्ट के लिए आवेदन तो कर सकते हैं, लेकिन आपके पास डिप्लोमा का 3 साल का डिग्री भी होना चाहिए इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन में और आपका मैकेनिकल में। ठीक है, तो इन दोनों में अगर आपने 3 साल का डिप्लोमा कर रखा है देन आप अप्लाई करेंगे। 10th करने के बाद आपने 3 साल का डिप्लोमा किया या 12th भी करने के बाद डिप्लोमा किया है तो आप आवेदन जरूर कीजिएगा। लेकिन एज क्राइटेरिया क्या है मैं आगे बताऊंगा ताकि आप जान सके इसको। technician पोजीशन, technician का पोजीशन देखिए कौन कौन सा है। यहाँ पे ट्रेनिंग पोस्ट निकाला गया है technician में, कौन कौन सी कैटेगरी में देखिए, कैटेगरी थर्ड में निकाला गया है फीटर का, इलेक्ट्रीशियन का, टर्नर का, मैकेनिस्ट का, उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं वेल्डर का, तो ये सारे पोस्ट निकाले गए हैं। दोस्तों आपको यहाँ पे मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ कि इसके लिए जो भी कैंडिडेट मैट्रिकुलेशन के साथ साथ आईटीआई कर रखा है इन्होंने, है ना, आईटीआई कर रखा है, एक साल का सर्टिफिकेशन एनसीवीटी से या एससीवीटी के तहत उनका है, और आईटीआई का जो कोर्स है दो साल का होता है, तो ये है एक्ट अप्रेंटिस एक्ट 1961 के तहत। देन ये अप्लाई कर सकते हैं और ये इन सभी डिसिप्लिन में टर्नर, मैकेनिस्ट, वेल्डर और फिटर के इसमें, ठीक है। तो जो भी छात्र आवेदन योग्य हैं यहाँ पे आवेदन जरूर करेंगे। तो ये आपका क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया हो गया। दोस्तों बहुत सारे पूछेंगे छात्र यहाँ पे पूछते हैं भी है कि भैया N C V T S C V T क्या है, तो देखिए national council for the vocational training होता है, ठीक है, उसका एक साल का सर्टिफिकेशन होता है, और एस सी वी टी जो कि स्टेट वाइज होता है, state council for the vocational training, तो उसका आप लोगों का सर्टिफिकेशन होना चाहिए आई टी आई करने के बाद। तो ये अपडेट है यहाँ पे दोस्तों। खैर आगे चलते हैं, पोजीशंस की बात करते हैं। जो भी छात्र यहाँ पे आवेदन करेंगे वो 25 अगस्त तक लास्ट डेट है फॉर्म को भरने का। या मैं आपको पहले बता देता हूँ, 25 अगस्त के बाद इस फॉर्म को नहीं भर सकेंगे आप, technician पोजीशन के लिए भी और ग्रेड ग्रुप जो सी है पोस्ट है ग्रुप सी का उसके लिए भी। देखिए टेबल बी में जो दिया गया है यहाँ पे कुछ पोस्ट हैं, इसके बारे में भी थोड़ा बता दूं आपको। यहाँ पे देखिएगा सारे कैटेगरी में कितने कितनी वैकेंसी है ये बताया गया है, है ना। तो यहाँ पे देखिए कैटेगरी वाइज तो यहाँ वैकेंसी का बताया गया है और टोटल वैकेंसी भी यहाँ दे दिया गया है। तो जो ई एन टी यानी कि इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन में ट्रेनी बनना चाहते हैं उनके लिए सात पोस्ट है। उसके बाद मैकेनिक मैकेनिकल ट्रेनीज के लिए सैंतालीस पोस्ट है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं जो इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल दोनों में ही इनका मतलब रुचि है और अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके लिए पच्चीस सीट अलग से दी गई है। अब बात करेंगे जो technician की पोस्ट है यहाँ पे, उनके लिए वैकेंसी यहाँ पे देखिए 125, 24, 33, 141, 16, 3 और 8, ये इन सभी के लिए है रेगुलर। जितने भी यहाँ पे फीटर, इलेक्ट्रीशियन, टर्नर, मैकेनिस्ट और वेल्डर के पोस्ट निकाले गए उनका मैंने आपको यहाँ पे विवरण दिया। वैसे यहाँ पे बता दें आपको कि जो आपका मैकेनिस्ट का पोस्ट है यहाँ पे, इसमें इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल के पोस्ट के लिए कोई पोस्ट नहीं दिया गया है, ठीक है, कोई भी यहाँ पे वैकेंसी नहीं है, नील है यहाँ पे। तो इस चीज़ का थोड़ा ध्यान दीजिएगा, फॉर्म भरते समय गड़बड़ मत कीजिएगा। वेल्डर के लिए यहाँ पे करीब बासठ और इक्कीस पोस्ट है, इलेक्ट्रिक एग्जावेशन के लिए, और आपका एक पोस्ट है इलेक्ट्रीशियन एंड मैकेनिकल, जो भी छात्र हैं आईटीआई कर रखे हैं उनमें या डिप्लोमा कर रखे हैं उनके लिए यहाँ पे, तो ये बासठ और इक्कीस पोस्ट है यहाँ पे उनके लिए, ठीक है। ये कुछ एब्रीवेशन यहाँ पे आपको दिए गए हैं, इसको आप पढ़ लीजिएगा, कैटेगरी का है ना, कौन सी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं इसका ध्यान रखना होगा। ओके दोस्तों, डिटेल ऑफ द पोजीशन यहाँ पे दिया गया है, कुछ एब्रीवेशन उसके भी। ओके, यहाँ पे दोस्तों और आगे बात करते हैं क्वालिफिकेशन के बारे में। तो जो सुपरवाइज़र का पोस्ट है यहाँ पे, सुपरवाइज़र पोजीशन नेम के लिए तो essential required diploma in engineering और higher qualification of the branch जो है आपका पैटर्न होना चाहिए। और दोस्तों यहाँ पे देखिए एक चीज़ और है कि जो भी छात्र not eligible branch for the diploma and B B Tech, ये बताया गया है इस टेबल में कि कौन से छात्र एलिजिबल नहीं है, है ना। तो जो instrumentation, instrumentation and control, electrical, ये सारे जो है पोस्ट वाले जितने भी यहाँ पे छात्र डिप्लोमा इन अदर ब्रांच, इन सबको छोड़ के ये लोग अप्लाई नहीं करेंगे, ठीक है। बहुत सारे सवाल यहाँ पे बनेंगे कि क्या हम लोग भी आवेदन कर सकते हैं, तो नहीं। देखिए हायर क्वालिफिकेशन वही कर सकते हैं जो कि इंजीनियरिंग कर रखा है इलेक्ट्रॉनिक्स में या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन में या इलेक्ट्रॉनिक्स टेलीकम्युनिकेशन में, ठीक है, या डिप्लोमा इनमें कर रखा है इनने, तो वही आवेदन सिर्फ करेंगे। ये ब्रांच वाले छात्र नहीं करेंगे क्योंकि इससे ब्रांच से रिलेटेड ये सारे ब्रांच है, लेकिन ये ब्रांच वाले नहीं करेंगे। वही फोरमैन के लिए भी मैकेनिकल में दोस्तों जो मांगा गया है production, industrial, automation, thermal, manufacturing, ये सारे छात्र जो हैं ये आवेदन नहीं करेंगे। सिर्फ और सिर्फ engineering degree in the mechanical engineering वाले कर सकते हैं और डिप्लोमा है जिनका मैकेनिकल में वो कर सकते हैं, बस ध्यान रखिएगा। दोस्तों यहाँ पे एक टेबल और दिया गया है, टेबल नंबर ई है, जहाँ पे आपको इसके बारे में जो आपका ट्रेनिंग पीरियड कितना होगा, कौन से ग्रेड में होंगे आप, जो भी आपका ग्रेड है उस ग्रेड के तहत जो भी आपका सक्सेसफुल ट्रेनिंग होगा वो कौन सी डिपार्टमेंट के तहत होगा, तो वो सारा डिटेल यहाँ पे आपको दिया गया है। तो इसको भी आप अभी चेक कीजिएगा, वैसे तो कोई ज़रूरत नहीं है नहीं अभी, आपका पहले सिलेक्शन हो जाना चाहिए, उसके बाद ही आपका ये सारा डिटेल आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। एज क्राइटेरिया की बात करें तो मैक्सिमम एज तीस साल का रखा गया है यहाँ पे, और बाकी जो कैटेगरी में स्टूडेंट आएंगे उनको यहाँ पे रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा, क्योंकि ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के तहत है, जो भी रूल यहाँ पे आपको फॉलो करना होगा। मिनिमम तो 18 साल से नीचे नहीं होना चाहिए, 18 से लेकर 30 साल तक का एज क्राइटेरिया बोला गया है। तो अच्छी खासी वैकेंसी है यहाँ पे और अच्छा यहाँ पे क्राइटेरिया भी आपको दे दिया गया है। और अप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे आपसे पाँच सौ रुपये लग रहे हैं, जो कि ओबीसी और जनरल कैटेगरी में आते हैं, ईडब्ल्यूएस में आते हैं, वो पाँच सौ रुपये देंगे। बाकी S C, S T, E S M और डिपार्टमेंट कैंडिडेट जो है इनसे कोई फीस नहीं लिया जाएगा। दोस्तों यहाँ पे कैंडिडेट को अपना जो डेट ऑफ बर्थ के लिए टेंथ का मार्कशीट लगाना ज़रूरी है, जो कि उनका एज क्राइटेरिया उनसे कैलकुलेट किया जा सके। तो ये सारे अपडेट थे यहाँ से दोस्तों जो कि मैंने आपको दिए हैं। लेकिन कुछ सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में यहाँ पे अगर हम बात करें तो जो भी एलिजिबल कैंडिडेट होंगे उनका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो होगा वो circular dates specified with the under the next notification will be the require appear the written test. जो भी रिटन टेस्ट के तहत होगा उनका सिलेक्शन यहाँ पे, और ये selection based on the candidate relevant score in the written test. जो रिटन टेस्ट में आपका स्कोर आएगा उसके बेस पे ही आपका यहाँ पे स्कोर क्रिएट किया जाएगा और आपको सिलेक्शन किया जाएगा। जो भी कैंडिडेट यहाँ पे अपीयर होंगे रिटन टेस्ट में, उनका डिक्लेरेशन यानी कि यहाँ पे ELIGIBILITY वगैरह सब फुलफिल होना चाहिए। जो भी फॉर्म भरते समय ध्यान दीजिएगा, है ना, कोई ऐसा ना हो कि ELIGIBILITY शो ना करे। सौ नंबर का ये पेपर होगा, नब्बे मिनट का ये एग्ज़ाम होगा आपका, ठीक है, ये भी ध्यान रखेंगे। इस एग्ज़ाम को O M R based exam लिया जाएगा आपका। और दूसरी चीज़ ये है कि ये जो आपका टेबल शोइंग किया गया है यहाँ पे टेबल नंबर एच में, ये कट ऑफ मार्क्स बताए गए हैं कि इतना कट ऑफ कम से कम पार करना होगा हंड्रेड में, जो कि you are E W S के लिए पचास है और एस सी एस टी के लिए चालीस रखा गया है। ओके दोस्तों, तो ये बहुत लंबा चौड़ा वैसे तो है, यहाँ पे पूरा डिटेल अगर आप पढ़ने बैठिएगा तो बहुत टाइम लग जाएगा। आपको बस फॉर्म को आवेदन कर देना है। कैसे आवेदन करना है ये आपको पारा नंबर थर्टीन में दिया गया है, कंप्लीटली स्टेप बाय स्टेप। देखिए चार स्टेप में आप यहाँ पे कंप्लीट कर लेंगे। पहला रजिस्ट्रेशन का स्टेप होगा, जहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी से यहाँ रजिस्टर करना होगा, कौन से पोस्ट के लिए आप रजिस्टर करेंगे। उसके बाद फ़ी पेमेंट करना पड़ेगा। फीस पेमेंट करने के बाद आपको यहाँ पे अप्लाई करना पड़ेगा, एप्लीकेशन का फॉर्म भरना पड़ेगा और देन फाइनली सबमिट कर देना होगा। बस ये तीन चीज़ें हैं। हिंदी और अंग्रेजी दोनों में ही ये भाषाओं में आप यहाँ पे एग्ज़ाम दे सकते हैं और फॉर्म को भी भर सकते हैं, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों का पूरा रिक्रूटमेंट का दिया गया है सारा सिनारियो यहाँ पे कि कैसे कैसे फॉर्म को भरना है, ये आपको ये बताया गया है इस खाने में। दोस्तों इंपॉर्टेंट डेट्स कुछ नोट कर लीजिएगा, जो कि टेंटेटिव डेट्स इसका रिटर्न का भी तो अनाउंसमेंट नहीं किया गया है, लेकिन 25 अगस्त तक आपको इस फॉर्म को भर लेना है। तीन अगस्त से इस फॉर्म का यहाँ पे लिंक एक्टिवेट होगा, याद रखिएगा। लिंक एक्टिवेट कब होगा तो तीन अगस्त से, ठीक है। इसके बारे में सारा डिटेल मैं आपको दे दूंगा अपने चैनल के माध्यम से जब इसका लिंक एक्टिवेट हो जाएगा। और जो भी आपको लगता है कोई डाउट वगैरह है तो आप इनको यहाँ पे कॉल कर सकते हैं या इनको मेल करके सारी चीज़ें पूछ सकते हैं ऑनलाइन, अगर कोई प्रॉब्लम त्रुटि होती है तो, अगर कुछ पेमेंट वगैरह करने में भी तो भी, ठीक है। तो ये सारा अपडेट यहाँ से ये दिया गया है दोस्तों। बाकी अदर पोस्ट पे यहाँ पे जब फॉर्म वगैरह है, जो भी कैटेगरी का जो है या फिर जो भी कैटेगरी से या फिर जो आरक्षण के लिए यहाँ पे एलिजिबल हैं लोग, उनके लिए सारे फॉर्म दिए गए हैं यहाँ पे, तो इसे आप लोग भी ज़रूर देख लीजिएगा। तो दोस्तों ये वैकेंसी निकाली गई है नॉर्दर्न कोल फील्ड के लिए, जिसके बारे में मैंने सारा डिटेल आपको यहाँ पे दिया है। और कोई भी डिटेल अगर छूटता है यहाँ से, अगर रह भी जाता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। तो जिसका इंतज़ार था उसकी एग्जामिनेशन के डेट भी अभी आ जाएंगे, लेकिन जिस वैकेंसी का इंतज़ार था आपको वो यहाँ पे बता दिया गया है। कोई डाउट हो कमेंट के कीजिए, टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे इसका पीडीएफ मैं शेयर कर दिया हूँ।